नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। अक्सर हम सुनते हैं कालसर्प दोष और पितृदोष के बारे में। क्या ये दोष हमेशा इंसान को तंग करते हैं या इनका क्या प्रभाव जीवन में किस समय प्रभाव हमको सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है? आज इस विषय पर हम छोटा सा वीडियो बनाने जा रहे हैं आपके लिए। आपको यदि ये जानकारी अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, हमारे ज्योतिष शास्त्र में सबसे ज़्यादा चर्चित दोष अगर कोई है तो उनमें से दो दोष सबसे ज़्यादा गिने जाते हैं, एक कालसर्प दोष और एक पितृदोष। इन दोनों दोषों के पीछे कहीं ना कहीं अगर ज्योतिषीय लिहाज से बात की जाए तो पाप ग्रह होते हैं, राहु, केतु, इनके कारण से अक्सर ये दोष कुंडली में बने हुए देखे जाते हैं। दोस्तों, जब भी जीवन में ऐसा कालसर्प दोष हो जो आपके लिए फेवरेबल नहीं है और आपको परेशान करने के स्थिति में आपकी कुंडली में बना हुआ है, तो ये आपको कब सबसे ज्यादा परेशान करेगा, आज हम इसकी जानकारी आपको देते हैं। कालसर्प दोष या पितृदोष का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट होता है आपके किसी काम को, बने हुए काम को रोक देना, अच्छे खासे आते हुए पैसे को रुकावट डाल देना, रोक देना, या उतना पैसा आपके पास नहीं आने देना जितना आना था। अब इसका सबसे ज्यादा प्रभाव आपको जीवन में कब देखने को मिलेगा? इसका सबसे ज्यादा प्रभाव आपको जीवन में तब देखने को मिलता है जब आप अपनी जॉब के लिए कोई एक बढ़िया इंटरव्यू देने जा रहे हैं। आपको शत प्रतिशत उम्मीद है कि आज मेरा ये इंटरव्यू हंड्रेड परसेंट मैं क्वालिफाई कर जाऊंगा और यहाँ मुझे जॉब मिल जाएगा, और अचानक से पासा पलट जाता है और आप उस जॉब को नहीं पा सकते या पा पाते, या आपकी कोई प्रॉपर्टी की डील होने जा रही है, चाहे आप खरीद रहे हैं चाहे आप बेच रहे हैं, पूरा सौदा फाइनल तक हो जाना और उसके बाद अचानक से बिना किसी कारण के सौदे का रुक जाना, कैंसिल हो जाना या किसी भी प्रकार की उसमें रुकावट आ जाना।
शादी की बात चलना और शादी की बात बिल्कुल फाइनल लेवल तक पहुँच जाना और उसके बाद शादी में रुकावट आ जाना, या अच्छी खासी शिक्षा बच्चे की चल रही है और अचानक से बच्चे की शिक्षा में किसी भी कारण से रुकावट आ जाना। ये कुछ समय इंसान के जीवन में ऐसे होते हैं जिस जिस समय इंसान के मन में एक विशेष उत्साह होता है, एक उमंग होती है, और इन दोषों का काम यही होता है, इनका साइड इफेक्ट यही होता है कि ये आपके ऊपर उन पॉजिटिविटी को खत्म कर कर नकारात्मक प्रभाव को आपके मन पर छोड़ सकें, जिसके लिए ये दोष जाने जाते हैं। इनका सबसे ज्यादा प्रभाव आपको तब देखने को मिलता है जब आपकी जन्म कुंडली के अंदर कुंडली के छठे, आठवें या बारहवें भाव के स्वामी की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा चल रही हो। साथ ही इनका सबसे ज्यादा प्रभाव आपको तब देखने को मिलता है जब किसी जातक की जन्म कुंडली के अंदर राहु, केतु या शनि की महादशा चल रही हो, अंतर्दशा चल रही हो या प्रत्यंतर दशा चल रही हो। साथ ही इसका सबसे ज्यादा प्रभाव उस समय भी देखने को मिलता है जब आपकी जन्म कुंडली के अंदर क्रूर ग्रहों की दशा चल रही हो, जो आपके लिए कुंडली के हिसाब से कारक न हो, जैसे सूर्य और मंगल। इनकी दशाओं में भी अक्सर इस तरह के दोष अपना नेगेटिव प्रभाव बढ़ाकर देते हुए देखे जाते हैं। किसी भी प्रकार से इन दोषों का ये काम होता है कि ये आपके मन के उत्साह को रोक दें, आपके चेहरे की हंसी को परेशानी में बदल दें, आपके बने हुए काम को रोक दे या बिगाड़ दे। तो दोस्तों, यदि इस तरह का दोष किसी भी मित्र की कुंडली के अंदर बना हुआ है तो आपके लिए एक उपाय तो हमेशा करते रहना चाहिए। भगवान शंकर का जलाभिषेक काले तिल डालकर आपको करना चाहिए नियमित तौर पर, क्योंकि इस तरह के दोषों का स्थायी समाधान तभी हो सकता है जब आप बाबा बाबा महादेव की सेवा रेगुलर इस तरीके से करते हैं, क्योंकि भगवान शंकर ही एकमात्र ऐसे आधार हैं जिनसे पाप ग्रहों को दबाया जा सकता है।
दूसरा, यदि आपकी कुंडली में या किसी भी मित्र की कुंडली में इस तरह का दोष है तो ऐसे इंसान को अपने घर में कोई भी मांगलिक कार्य होने जा रहा है या किसी भी प्रकार से आप किसी इंटरव्यू या किसी जॉब के लिए बात करने जा रहे हैं या कोई प्रॉपर्टी की कोई अच्छी डील करने जा रहे हैं तो उससे कुछ दिन पहले आप किसी अच्छे ज्योतिष विद्वान से मिलकर आप इससे संबंधित आप उपाय अवश्य करवा लें। अन्यथा ये राहु और केतु इनका काम है आकस्मिक रुकावट डालना, अचानक से रुकावट डालना। और ये दोष जातक के बिल्कुल हाथ में आए हुए काम को रोक देते हैं, जिसके कड़वे अनुभव बहुत बड़ी संख्या में लोगों के साथ हुए हैं। तो दोस्तों, यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा जिनकी कुंडली में पितृदोष या कालसर्प दोष बना हुआ है। अगले वीडियो में आपके सामने उपस्थित होंगे एक नए विषय, एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।